साथियों नमस्कार, मैं हूं neeraj patel और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। मेरे बड़े भाई naveen Kumar जी ने दिल्ली के पॉल्यूशन पर एक रिपोर्ट तैयार की थी। उन्होंने बताने की कोशिश की थी सुप्रीम कोर्ट के आदेश को खूंटी पर टांग करके दिल्ली में जबरदस्त आतिशबाजी की गई। इस रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि दिल्ली का ए क्यू आई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स 700 से ऊपर था, लेकिन सरकार बताने की कोशिश कर रही थी, वहां का पॉल्यूशन डिपार्टमेंट बताने की कोशिश कर रहा था कि 500 के लगभग था। मैं इस बात में एक बात को ऐड करना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की धज्जियां उड़ाई गई, लेकिन मैं चूंकि उत्तर प्रदेश से आता हूं तो मैं ये बात पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में जो पॉल्यूशन बढ़ा, योगी जी खुद चाहते थे कि पॉल्यूशन यहां पर बढ़े। अब इस दावे के पीछे मेरा क्या तर्क है? दरअसल दीपावली से कुछ दिन पूर्व लखनऊ में एक मीटिंग की गई जिसमें चीफ सेक्रेटरी भी थे, डीजीपी भी थे, मतलब तमाम सारे आला अफसरान, और योगी जी खुद उस मीटिंग में थे। ये जो बगल में आप तमाम सारे समाचार पत्रों की मैं कटिंग दिखा रहा हूं, ये बगल में जो आप कटिंग देख रहे हैं ये दैनिक जागरण ने छापा है इसको, और ये जो देख रहे हैं इसको हिंदुस्तान ने छापा है। इन दोनों ही समाचार पत्रों में बताया गया कि योगी जी ने उस बैठक में देव दीपावली, दीपावली यानी कि तमाम सारे उत्सवों को किस तरीके से मनाया जाए इसका तो निर्णय लिया। उसके साथ ही साथ उन्होंने एक डिसीजन दिया कि जितने भी आतिशबाज हैं, जितने भी पटाखों की दुकानें हैं, उनके लाइसेंस देने में देरी ना की जाए। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, योगी जी ने कहा उस समय जब, जब pollution control board Uttar Pradesh ये अलर्ट जारी कर चुका था कि उत्तर प्रदेश के 17 जिले, जिनमें लखनऊ भी शामिल है, नोएडा भी शामिल है, गाजियाबाद भी शामिल है, वो पॉल्यूशन लेवल से ऊपर जा रहा है। इसके बावजूद योगी जी ने उस बैठक में इस बात को लेकर दिशा निर्देश जारी नहीं किए कि हमें पॉल्यूशन से कैसे उत्तर प्रदेश को बचाना है, बल्कि जो कट्टर हिंदुत्व के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया कि जितनी ज्यादा आतिशबाजी होगी उतना किसी खास धर्म विशेष को जलाया जा सकता है। उस जलाने के चक्कर में उन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश को प्रदूषण की आग में झोंक दिया। ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं, फिर से इस खबर को देखिए, स्पष्ट लिखा हुआ है कि योगी जी ने मीटिंग में कहा कि किसी भी आतिशबाज की लाइसेंस को देने में देरी ना की जाए। ये कहने का क्या मकसद था आपका? स्पष्ट तौर पर है कि योगी जी खुद चाहते थे कि वो उत्तर प्रदेश जिसका नोएडा गाजियाबाद आज पॉल्यूशन के बहुत उच्चतम लेवल तक पहुंच गया है, उसका पॉल्यूशन बढ़े। पॉल्यूशन की चिंता नहीं थी, चिंता इस बात की थी कि कैसे धर्म की आंधी में, धर्म की आग में, हिंदुत्व की आग में उत्तर प्रदेश को झुलसाया जाए और उसमें अपनी राजनीतिक रोटियां सेकी जाएं। Pollution control board Uttar Pradesh ने जो मीटिंग की थी, 20 विभागों के लोगों को बुलाया था और कहा था कि उत्तर प्रदेश के ये 17 जिले हैं जहां पॉल्यूशन अपने स्तर से कई गुना अधिक है। आगरा, अनपरा, लखनऊ, नोएडा, बरेली, गाजियाबाद, फिरोजाबाद, गोरखपुर, झांसी, मेरठ, मुरादाबाद, रायबरेली, प्रयागराज, कानपुर, खुर्जा, वाराणसी। यानी कि वो शहर जिसके दम पर योगी जी राज करते हैं लखनऊ, वो शहर जो योगी जी का गढ़ कहा जाता है गोरखपुर, वो शहर जिसको क्योटो बनाना चाहते थे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, बनारस, वो सभी पॉल्यूशन के खतरनाक स्तर पर थे। इसके बावजूद कट्टर हिंदुत्व की आग में इन सारे शहर को झोंका गया। तो क्यों ना माना जाए कि योगी जी उत्तर प्रदेश को के पॉल्यूशन को बढ़ाने के लिए खुद जिम्मेदार हैं। नेशनल जनमत केवल एक अपील करता है, जब पटाखों को लेकर के पॉल्यूशन पर चर्चा होती है तो आप कहते हैं केवल हिंदू धर्म के त्यौहार दिखते हैं क्या? जिस देश में जो समाज बहुसंख्यक होगा उसके क्रियाकलापों से अन्य लोगों पर असर पड़ता है। अगर ये तथाकथित हिंदू वर्ग अल्प यहाँ पर बहुसंख्यक की श्रेणी में आता है, ये अगर पटाखों की संख्या ज़्यादा जलाएगा तो स्वाभाविक तौर पर इससे देश में पॉल्यूशन का खतरा बढ़ेगा। सुप्रीम कोर्ट बार बार कहती है कि पराली नहीं जलानी चाहिए पंजाब के किसानों को। वही सुप्रीम कोर्ट ये तो निर्णय ले लेती है कि इस बार हम सख्त आदेश देते हैं कि आतिशबाजी दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में ना हो पाए, लेकिन जब हो गई, नवीन भाई ने अपनी रिपोर्ट में स्पष्ट तौर पर दिखाया कि आतिशबाजी हो गई तो हो गई, तो अब तो आपके सामने है, अब किस पर कार्रवाई करोगे, किसको लटकाओगे? वैसे तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बहुत दावा करते हैं, हम लोग भी बड़ा गर्व करते हैं कि सीजीआई इस बार ऐसे मिले हैं जो सरकार पर अंकुश लगाए हुए हैं उनकी क्रियाकलापों पे, लेकिन कई ऐसे मामलों में निर्णय दे दिए जाते हैं लेकिन इसके बाद जवाबदेही किसी की फिक्स नहीं की जाती है। नेशनल जनमत का ये वीडियो लाने का मकसद किसी की नाजुक छुईमुई वाली भावनाओं को आहत करने का नहीं था। हम सच्चाई बताना चाहते थे कि आखिर एक I Q का लेवल क्यों बढ़ा, क्यों उत्तर प्रदेश में पॉल्यूशन बढ़ा, पूरे देश में पॉल्यूशन बढ़ा, उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ राजनीति वजह है। पहले भी लोग उत्सव मनाते थे, तकलीफ ये है कि 2014 से पहले जो हिंदू थे उनकी वजह से देश उतना खतरे में नहीं है। 2014 के बाद जो कट्टर हिंदू बने, देश उनकी वजह से खतरे में है और आज पॉल्यूशन का स्तर भी शायद इसी वजह से बड़ा होगा। आप कम से कम जो लोग समझदार हैं इस बात को समझें, अपने बच्चों को, घर परिवार के लोगों को मना करें कि पॉल्यूशन के स्तर में बढ़ोतरी के लिए आतिशबाजी और ख़ास तौर से जिनमें धुआं ज़्यादा होता है वैसे पटाखों से दूर रहें। जिसको इस बात में तकलीफ होती हो, लगता हो कि केवल हिंदुओं के त्यौहार पर सवाल उठाया उठाया जा रहा है, वो अपने बच्चों को दमे की बीमारी, सांस की बीमारी, तमाम अन्य बीमारियां जो होती हैं पॉल्यूशन की वजह से, वो देने के लिए स्वतंत्र हैं। लेकिन हम आपसे अपील करेंगे कि इस समय यहाँ की आबो हवा का लेवल खुद सरकार कह रही है कि अनहेल्दी है, यानी कि स्वास्थ्य के मानकों के अनुरूप नहीं है, आप इसको बचा करके रखें। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।